जातक कथा नंबर 27 जातक कथा हैं जितनी भी चलती हैं वो नंबर से चलती हैं तो कि पहचा नहीं जा सकें 27 नंबर की जो कथा है वो अगर आप भिंड सहर को जानते हैं पंजाम में भिंड तो आपको अच्छ याद रहेगे क्योंकि भिंड में अगर ए लगा देंगे तो फिर अभिंड हो जाएगा भिंड का मतलब होता है संस्काइब भासा में भिंड यानि कि जो बिलकुल अलग पर ऐसे हो और अगर अभिंड लगा दें या अभिंड लगा दें तो अभिंड का मतलब जो लगाता चल रहा है और जो भिन्ड का मतलब अलग नहीं है भिन्ड का मतलब होता है अलग और अभिन्ड का मतलब है जो अलग नहीं है तो यह जो जातक कहता है यह है अभिन्ड जातक या अभिन्ड जातक 27 नमबर की ये जाता कता बहुत यादा अच्छी कहानी है छोटी सी कहानी है बेसिकली एक मांगलिक नाम के हती की और हाती की हती बोलते थे उस समय हाती बाग में करे लगे मांगलिक नाम के हाती की कहानी है और एक कुकुर है कुकुर का मतलब जो कुत्ता होता है उसको कुक्र बोलते है एक राजा के हत्ती साला में हत्ती साला मतलब जहां हाती रहते थे हत्ती साला के अंदर एक उसका हाती था जिसका नाम था मांगली खाती मांगली खाती रोज अपना काम करता था राजा को घुमाता था और हती साला में आके उसको खाना मिलता था खाने में जो चावल वगएरा गेहुं वगएरा या जो चना वगएरा मिलता था वो खाते समय उसके मुझे गिर जाता था क्योंकि उसकी सूल बहुत मोटी होती है और कुछ दाने वो नहीं उठा पाता या उसमें टाइम लगता है तो 30 साला में एक कुट्टा आ गया और कुट्टा जमीन पर पड़े हुए जो दाने होते थे बोजन होता था उसको खा लेता था कुट्टे को महा आराम से भुजन मिलने लगा हाती ने उसकी उपस्थिती देखी और देखने के बाद उसको इग्नोर कर दिया एक दिन इग्नोर किया एक दिन उप्षा की उसकी दूसरे दिन की फिर उसको वो आदत में आने लगा अगता कि one should long लोगई अब इतना जादा वो उस से हील मिल गया हती और कुत्ता भी हाथी आप तुक्त्ता लुगं कुकुर जो है हती से घब करहता था और ना हिए हती कुकुरb से घब कुस्ती दोणों में दोस्ती दोस्ती घहरी होने लगी तो कुकुर्ठ खाना पर ले गया कभी बठा दिया कभी नीचे और जो कुपकुर था वो भी उसके चावतर पेरों तरफ घोंके उससे खिला करता था दोस्ती बहुत ज़्यादा गहरी हो गई, अभिंद हो गई, अभिंद का मतब है घरंतर हो गई, लगातार हो गई, बिना अलग हो गई, अभिंद हो गई, यह जो अभिंद दोस्ती होई, यह बहुत ज़्यादा प्यार में और राग में बदल गई, राग बहुत ज़्यादा ह एक वार वो कुट्टा किशी ने देखा और उसको कुट्टा पसंद आया कुट्टे को वहां से उठाकर ले गया जो जटी कुट्टे को ले गया अब हत्ती की जो हलत थी उसकी हलत खराब में लगी जब तक वो कुकुर या कुट्टा रो जाता था तब तक तो ठीक था जब उ क्यों च Rough movement को महावर जो पालता है कि एक जवEM मैंगलिक अगभर दी है कि छोट दीया क्यों 08 लाजा ने अपने हमत्य इसका मंत्री था उसको कहा कि आ देखो क्या मामला है। आमत ने बैद बलाए, बैदो ने वह साराigung है जो राज बैद आए, राज बैदों नों चेक करने के बाद कहा, कि सरीर के रूप से यज भिलकुर ठीक है, अगर मांसिक रूप से यह बीमा लगता है लगता है कि इसे मांसिक समस्य कुछ हुई है। उन्होंने investigation किया और पाया कि एक कुट्टा रोज आता था जो अब नहीं आता। उन्होंने अंदागे लगाया कि साइट कुट्टा इसके मोह का पास का कारण है, इसके राग का कारण है, इसकी बीमारी का कारण है। उन्होंने मुनादी कराई कि इस तरह का कुट्टा है जिस भी आदमी के पास अगर वो पाया गया तो उसको मितु दंड दिया जाएगा अगर वो कुट्टा दिखाई दिया उस व्यक्तिनास कुट्टे को डरके मारे छोड़ दिया और कुट्टा सीधा भागता हुआ हत्ती के पास आया और हत्ती बड़ा खुस हुआ दोनों भौत खेले और खेलने के बाद उसने खाना खाया ग्रास खाया घास खाई और जो दाने उसका दिनके थे वो भी खाई दोनो समावत हो गई मगर पंच तत्व यानि जो पंच सीव के तत्व हैं वो यहां से आरभ होते है कहानी का जो मौराल है, कहानी का जो अबजेक्ट है जो अदेश है, कहानी जो बताती है वो यह है बताती है कि किसी वेक्ती के अंदर राग सुरू से नहीं होता क्रेविंग सुरू से नहीं होती लगाव सुरू से नहीं होता मोह सुरू से नहीं होता जो मोह व लगाव बनता है वो पहली बार बनने में हलका सा एक छोटा सा लकीर बनती है जो ऐसी लकीर होती है जैसे रेट पर बनी हुई लकीर समुदर पानी आएगा और वो उसको बारवार मिटा देगा मगर अगर लगातार लगातार कोई लगातार मिलता रहता है तो राग की लकीर उसके प्यार की लकीर वो बढ़ती चले जाती है वो लकीर ऐसी हो जाती है जैसे मिट्टी पे बनी हुई लकीर जो कुछ समय तक रहती है उसके बाद अगर लगातार मिलते रहें और उनका सभाव यह दूसरे को परसंदा जाए वेहार यह दूसरे को परसंदा जाए तो राग घहरा पुता चला जाता है क्रेविंग घहरी होती चली जाती है और फिर वो लकीर ऐसी होती है जैसे पत्थर पे बनाई हुई कोई लकीर जो बहुत घहरी होती है और मौसंग के प्रभाव से बारिश से यह हवा से नहीं वो मिटती है या बहुत धीरे-धीरे मिटती हाती को और कुट्टे को आपस में ऐसा ही लगल लगाप हो गया जो उनके दुख का कारण बना जो उनके देश का कारण बना इसने जतना भी राग होता है जतना भी मोह होता है वो बाद में जाके दुएस में देश में दुख में बदल जाता है ऐसा भगवान गुद्ध ने, ऐसा ततागत गुद्ध ने, ऐसा विदान्त पारगु ने, ऐसा लोकादी पती ने बताया, समझाया ततागत ने और उसका एग्जाब्पर इस कहानी में बहुत आसानी से होता है आप रोज मर्राग जीवन में देखेंगे, कि जिस घर में आप रहते हैं, उस घर से भी लगाव हो जाता है उससे प्यार जाता है, उसको छोटे समय भी दुख का एहसास होता है क्योंकि जब राग बहुत जाना पड़ जाता है, तो फिर दुख होता है चोटे बच्चे को अपने खिलोने से राग हो जाता है जबकि खिलोना उसके पास नहीं होता, तब राग नहीं होता मगर खिलोना लगाता रहता है, तो राग हो जाता है मा को बच्चे से राग हो जाता है, जो बात में दुखिस का करण बनता है ये एक छोटीची कहानी का बहुत बड़ा संदेज है जिसको जो भांड़क या भंडारक या भाड़क होते थे वो सारे के सारे जगे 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 जाके बताया करते थे उनका यही काम था जाता कठाय धमकों फेलाने में बहुत ही जदा एहर भूम दनेवाती हैं बहुत ज़यदा अच्छा रॉल करती हैं क्योंकि साधर वेक्तिगोर बच्चों को ये कहानिया बहुत लंबे समय तक याद रहती हैं क्योंकि ये सल्भूती हैं आपको अगर ये कहानी अच्छी लगी हो तो इसको आप शेयर करें, इसको आगे बनाएं, बच्चों को सुनाएं, आप इसको modern कहानी भी बना सकते हैं, बनानी चाहिए धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी हैं, आप अपने पोर्टल पर, अपने यूटूब पर, अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है, उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर, टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से, कहीं से भी कोई भी वीडिय ले सकते हैं, उसको डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं, या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं, उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं, उसका प्रिंट मैट्रिल भी बना सकते हैं, उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं, हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं। अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट कर कर या इसको लोड कर कर या डाउनलोड कर कर या इसको टीवी में बच्चों को दिख उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहिक बने धम आपको खुब लाब डाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे यह दोनों इंटर्चिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छाम। दूतियं पी बुद्धं सेणं गच्छाम। दूतियं पी बुद्धं सेणं गच्छाम। दूतियं पी धम्ममर सेणं गच्छाम। दूतियं पी बुद्धं सेणं गच्छाम। दूतियं पी दम्ममर सेणं गच्छाम। बुखियं पी संदम सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुद्धं सर्णं कच्छामी ततियं पी संदम सर्णं कच्छामी